श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, हम सभी जानते हैं कि अभी होलाष्टक के दिन चल रहे हैं और होलाष्टक पर नकारात्मक शक्तियाँ बहुत ज़्यादा हावी होती है और इसी होलाष्टक के आठ दिनों में एक एकादशी आती है जो कि है आमलकी एकादशी। आमलकी एकादशी बहुत ही शुभ होती है, विशेषकर रोग मुक्ति के लिए, धन की प्राप्ति के लिए। अगर विवाह नहीं हो पा रहा है, विवाह में किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है तो विवाह की समस्या दूर हो जाएगी। साथ ही साथ आपके दुर्भाग्य को दूर करने के लिए ये एकादशी बहुत ही खास मानी जाती है। आज के इस वीडियो में हम आपको जो भी उपाय बताने वाले हैं वो बहुत ही शुभ और दुर्लभ है, इसीलिए इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से समझना, किस प्रकार से आपको विधि करना है, किस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। देखिए, अगर आप ये उपाय कर लेते हैं, कुछ हल्का सा आप पुरुषार्थ कर लेते हैं इन उपायों को करने में, तो सच्चे मन से आपकी जो भी इच्छा है वो आपकी निश्चित ही परिपूर्ण हो जाएगी। बहुत आसान से उपाय हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के अगर आप भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, इस बार जो आमलकी एकादशी है वो 3 मार्च 2023 यानी कि शुक्रवार के दिन है। देखो, फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि तो वैसे तो 2 मार्च को सुबह छः बजकर अड़तीस मिनट से शुरू हो जाएगी, जो कि 3 मार्च को सुबह नौ बजकर दो मिनट पर खत्म होगी। उदया तिथि के अनुसार 3 मार्च को ही आमलकी एकादशी है। कई लोग 2 मार्च को भी बनाएंगे आमलकी एकादशी और कई लोग 3 मार्च को उदया तिथि में भी बनाते हैं। तो आपको जैसा लगे आप ये उपाय 3 मार्च को भी कर सकते हैं या 2 मार्च को भी आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, बहुत ही खास दिन होता है। देखो, आमलकी एकादशी हम सभी जानते हैं, इसे Rangbhari एकादशी भी कहते हैं। और आपको मात्र हल्दी का, दीपक का, आंवले के कुछ उपाय हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। आमलकी एकादशी बहुत ही शुभ और दुर्लभ योग में आई है। होली से पहले आने वाली ये एकादशी Rangbhari एकादशी, जैसे कि कहते हैं ना, भगवान विवाह करके जब आए थे, शिव पार्वती जब विवाह करके आए थे तो सबसे पहली बार वो शिव संग काशी में ही आए थे। तो कहते हैं कि शंकर पार्वती के स्वागत में काशी नगरी में रंग गुलाल उनके स्वागत में उड़ाए गए थे। इस दिन शिव के गण महादेव के साथ गुलाल की होली भी खेलते हैं। इसीलिए ये दिन बहुत ही खास होता है भगवान विष्णु की पूजा के लिए भी, साथ ही साथ भगवान शिव की पूजा के लिए भी। देखिए, इस बार 3 शुभ योग बन रहे हैं, एक सर्वार्थ सिद्धि योग, एक सौभाग्य योग और एक शोभन योग। सौभाग्य योग जैसे कि नाम से आपको पता चल रहा होगा, सौभाग्य की वृद्धि करता हो, धन सुख समृद्धि की वृद्धि करता हो। तो ऐसे सौभाग्य योग में आपको ये उपाय करना है। साथ ही साथ है सर्वार्थ सिद्धि योग। सर्वार्थ सिद्धि योग में कोई भी काम, कोई भी उपाय अगर आप करते हैं किसी भी मनोकामना के लिए, वो आपकी परिपूर्ण होकर ही रहती है। देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको आमलकी एकादशी के 5 महा उपाय बताने वाले हैं। ये 5 महा उपाय में से अगर आप कोई भी एक उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन से सारे संकट दूर हो जाएंगे और आप आपकी समस्या के अनुसार ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आमलकी एकादशी के दिन आप गुरुवार को माने या शुक्रवार को आमलकी एकादशी माने, 2 मार्च या 3 मार्च, अगर उदया तिथि के मान रहे हैं तो 3 मार्च को कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, आमलकी एकादशी के दिन सुबह उठने के बाद आप जब भी स्नान करेंगे तो स्नान करने वाले पानी में, देखो एकादशी का दिन है तो एकादशी वाले दिन स्नान वाले पानी में एक चुटकी हल्दी भी आप डाल सकते हैं। और देखो ये है आमलकी एकादशी, तो पूज्य गुरुदेव ने एक बहुत ही सुंदर सा उपाय बताया है आपके शरीर की नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए। देखो होलाष्टक के दिन चल रहे हैं, शरीर के अंदर जो भी नकारात्मक प्रभाव है उसे क्षय करने के लिए, उसको दूर करने के लिए, हो सकता है कोई ऐसे ग्रह हो जो आपके जीवन में बाधा उत्पन्न कर रहे हो, जिसके कारण आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है, जिसके कारण आपका विवाह नहीं हो पा रहा है। तो आप क्या करेंगे, नहाने वाले पानी में आज के दिन आंवला, आंवला जो है, आंवले का रस आपको डालना चाहिए। आंवले को थोड़ा सा आप निकाल करके उसका एक भाग, आप आंवले का जो एक भाग है वो जल के पात्र के अंदर डाल दो और जल में आप आंवले को घुमा करके उसके बाद वापस से आंवला निकाल लो और उस जल से आपको स्नान करना चाहिए। और जब आंवले वाले जल से आमलकी एकादशी पर आप ये उपाय करते हैं तो इससे आपके शरीर की नकारात्मक शक्तियां तो दूर होगी, साथ में आपके शरीर के रोगों का भी क्षय होगा और आपके जीवन से अंधकार दूर होगा। तो इस प्रकार से आपको स्नान करना चाहिए और मन ही मन में ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का, इस श्लोक का आपको जाप करना है। गिनना नहीं है, बस आपको जाप करते हुए आपको स्नान करना है इस जल से। तो देखिए पहला उपाय तो ये हो गया। दूसरा उपाय, आमलकी एकादशी पर भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों की ही पूजा की जाती है। जैसे कि दोनों का ही दिन है क्योंकि एकादशी तिथि होती है भगवान विष्णु की, और शिव जी इस दिन काशी में आए थे तो गुलाल से उनका स्वागत किया गया था। देखिए आज के दिन आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना चाहिए, गुलाल लेकर के, अबीर लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जा करके आपको भगवान शिव के ऊपर आपको रंग बिरंगे गुलाल को आपको अर्पित करना चाहिए। थोड़े से ही भले गुलाल को आप अर्पित करें, अबीर को आप अर्पित करें। इस उपाय को करने से आपके घर में खुशियाँ आती हैं, आपके जीवन में बहुत ज़्यादा खुशियाँ आती हैं, क्योंकि ये विशेष तिथि है। इसी तिथि पर अगर आप चढ़ाते हैं तो ही आपको ये लाभकारी होता है। आप अबीर चढ़ाएं और आपके जीवन की जो भी समस्या है, तकलीफ है, वो दूर हो, ऐसी कामना करते हुए ध्यान रखना, आप जैसे ही चढ़ाएंगे आपके घर में जो भी ग्रह क्लेश होगा वो भी दूर होता है। परिवार में कलह जो पनपता है, कलह जो हो रहा है वो भी सब दूर हो जाता है इस उपाय को करने से। तो आज के दिन आपको गुलाल अबीर आपको ज़रूर अर्पित करना चाहिए, जिससे आपके जीवन में, आपके घर में खुशियाँ आएँ और आप समृद्ध बने, आपके हर आपके हर कार्य होते ही चले जाएं। इसीलिए आपको ये उपाय करना है। देखिए तीसरा उपाय बहुत ही खास है। आज के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा की जाती है, क्योंकि आमलकी एकादशी है तो आंवले के वृक्ष में साक्षात भगवान विष्णु का वास होता है, देव वृक्ष कहा जाता है। तो इसीलिए आपको आज के दिन आंवले के वृक्ष को स्पर्श करना है। आज के दिन आपको आंवले के पेड़ को छूना है और आपकी जो भी इच्छा है आज के दिन आपको बोलना है। ऐसा करने से आपके जीवन की समस्त इच्छाएं जो हैं वो परिपूर्ण हो जाती हैं।
देखिए चौथा उपाय, आज के दिन आपको आंवले के वृक्ष को छूना तो है ही सही, साथ में मीठा जल भी आपको अर्पित करना है। जैसे आप जल अर्पित करेंगे तो आपके जीवन में जो भी करियर संबंधित, कोई भी व्यापार संबंधित, कोई भी परेशानियों से अगर आप जूझ रहे हैं तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाती है। तो ये उपाय भी बहुत खास है। आज के दिन आपको आमलकी एकादशी के दिन आप क्या करेंगे, एक आंवला लेंगे, बिल्कुल आखा आंवला लेंगे। हो सकता है अगर आपको आंवला नहीं मिले तो आंवले का पाउडर आता है तो वो भी ले सकते हैं। आंवले का पाउडर भी नहीं है तो आंवले के पेड़ के वहाँ पर जाएं तो आप क्या करेंगे, आंवले की पत्ती भी ले सकते हैं। देखो कितना शास्त्रों में कितना बताया गया है, अगर आंवला नहीं है तो आंवले का चूरन ले लो, आंवले का चूरन भी नहीं है तो आंवले की पत्ती ले लो। अगर आप इतना भी कर लेते हैं तो आपकी ये जो मनोकामना है वो परिपूर्ण हो जाएगी। तो आप इन तीनों चीज़ों में से कुछ भी एक ले लें, साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल ले लें। बहुत ध्यान से समझना, आप क्या करेंगे, ये एक आंवला आप या तो काट करके या तो पूरा एक आंवला आखा आपको जल के पात्र के अंदर मिला देना है, ठीक है। और उसके बाद ये आंवला आपको निकाल लेना है, ठीक है। अब इस आंवले के रस से आपको भगवान शिव के मंदिर में लेकर के जाना है और इस, इस रस से, आंवले के रस से आज के दिन भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपके जीवन की परेशानियां दूर हो ऐसी कामना करते हुए, देखो ये बहुत ही पवित्र जल है और आंवले के जल से अगर आप अभिषेक करते हैं तो आपके जीवन में तनाव से आप मुक्त हो जाते हैं। यदि आपके बच्चे बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, आपके घर में कोई भी व्यक्ति टेंशन लेता है, उसकी जो समस्या है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है और उसके जीवन में खुशियाँ आ जाती है। तो आंवले का जो रस है वो भगवान शिव के ऊपर अर्पित करने मात्र से हमारे जीवन में खुशियों के रंग आ जाते हैं। तो इसीलिए आप ये उपाय कर सकते हैं। ध्यान रखें, जो आंवला आपने जल के पात्र के अंदर डाला था वो आप भगवान शिव के ऊपर भी अर्पित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये उपाय भी आपको करना चाहिए आमलकी एकादशी के दिन। आप आंवले के पेड़ को जैसे स्पर्श करेंगे, जल अर्पित करेंगे, तो उसमें आप अगर आपके जीवन में विवाह में कोई भी समस्या आ रही है, दाम्पत्य जीवन में अगर खुशहाली नहीं है, तो आप चाहते हैं कि आपका जो दाम्पत्य जीवन है वो सुखमय बीते, जीवन साथी अच्छे से आपको मिल पाए, या आपकी विवाह में कोई भी समस्या आ रही है, तो आप आंवले के पेड़ के आज के दिन आपको सात बार परिक्रमा करनी है। सात बार परिक्रमा करते हुए एक बात ध्यान रखना, आपको लाल रंग का मोली का धागा बांधना है और सात बार परिक्रमा करना है। परिक्रमा करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आपको जाप करना है। तो इस प्रकार से भी आप ये सुंदर सा उपाय कर सकते हैं। ये भी केवल आमलकी एकादशी पर ही करना है। दो या तीन तारीख को जब भी आपको करना है, लेकिन सूर्यास्त के पहले पहले ही आप ये उपाय कर सकते हैं। अंतिम उपाय बहुत ही खास उपाय है। जिस प्रकार से भगवान विष्णु को हल्दी बहुत प्रिय है, जिस प्रकार से आमलकी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को आंवला बहुत प्रिय है, तो आप क्या करना, हो सके तो सबसे पहले आंवले के अगर आपके घर में भगवान विष्णु की कोई भी अवतार की मूर्तियां हैं, कोई भी प्रतिमाएं हैं, तो आज के दिन आंवले के रस से उनका अभिषेक कराना। जल के पात्र के अंदर आंवला आपको काट करके या तो एक आखा आंवला डाल करके उसका जो जल है भगवान विष्णु के ऊपर अर्पित करना चाहिए। इस उपाय को करने से भी जीवन में खुशियाँ आती हैं, जीवन में जो भी संकट हैं वो दूर होते हैं। देखिए, जिस प्रकार से भगवान विष्णु को हल्दी बहुत प्रिय है, तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से समझना। आप क्या करेंगे, भगवान विष्णु के, यानी कि आज आमलकी एकादशी है तो आमल आंवले के पेड़ के वहाँ पर जाना और आंवले के पेड़ के ऊपर आपको स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक किसका प्रतीक है? माता लक्ष्मी का। ठीक है, टहनी पर कहीं पर भी आप ये आप स्वास्तिक बना सकते हैं। स्वास्तिक बनाने के बाद उनके सामने, स्वास्तिक के सामने आपको एक दीपक को प्रज्वलित करना है, जो जो होगा गोल बाती का, जिसके अंदर आप तिल का तेल भी डाल सकते हैं, जिसके अंदर आप घी भी डाल सकते हैं। और वहीं पर आंवले के पेड़ के नीचे ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। जीवन में धन संबंधित कोई भी परेशानी होगी, इस उपाय को करने से आपकी परेशानियां दूर होने वाली है। मात्र आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना है। और हल्दी का स्वास्तिक भी कैसे बनाएंगे, सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है, जिसे अनामिका उंगली कहते हैं, उस अनामिका उंगली से आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना है। बहुत ही आसान सा उपाय है। इस प्रकार से ये जितने भी उपाय हैं पूरे के पूरे आमलकी एकादशी के दिन ही किए जाते हैं। तो आपको इस बार की एकादशी का मौका गंवाना नहीं है, क्योंकि बहुत ही शुभ और दुर्लभ योग के साथ ये एकादशी है। ये अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महा।